इस योगेस और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अपने इस योटूब चैनल पर गाईस आज के इस वीडियो लेक्चर में फिर से मैं आप सभी के लिए बहुत जादा इंटरेस्टिंग सेंटेंसिस की लिष्ट लेकर आया हुआ हूँ जो आपकी spoken English में चार चांद लगा देगी आईए बिना किसी देर के शुरुवात करते हैं आज के इस वीडियो लेक्चर की सबसे पहला सेंटेंस देखिए याद करने की कोईसिस करो suppose कीजी कि आप किसी इनसान से बात कर रहे हैं और अचानक से वो आपको कोई बात बताने वाला था और वो भूल जाता है तो इस तरह से आप उसे कहते हैं याद करने की कोईसिस करो इस सेंटेंस कब बनाते हैं try to recollect अगला sentence देखिए, हवा में बाते करना बंद करो, इस sentence को आप बनाते हैं, stop plucking stars, or you can make such kind of sentence, don't pluck the stars, which means हवा में बाते करना बंद करो, अपने गिरेवान में जहाग कर देखो, peep into your own being, peep into your own being, कोई भी मा के पेट से सीख कर नहीं आता, देखिए कितना interesting sentence है, इस sentence को अक्सर हम कई बार अपने conversation में इस्तमाल करते हैं, कोई भी मा के पेट से सीख कर नहीं आता, इस sentence को आप बनाते हैं, nobody is a master by birth, nobody is a master by birth, जब मिया बेबी राजी तो क्या करेगा काजी, वैसे भी मैं कभी बाहर का खाना नहीं खाता, एनिवे, आई नेवर इट आउटसाइट, इतना भी क्यों हसरा है, इतनी हसी वाली बात तो थी ही नहीं, सपोस्किजिए आप किसी इनसान से बात कर रहे हैं, और वो आपकी बातों पर हसता है, बार बार हसे जा रहा है, तो आप इस तरह से कहते हैं, इतना भी क्यों हस रहा है, इतनी हसी वाली बात तो थी ही नहीं, इस sentence को आप बनाते हैं, why are you laughing so much, it was not such a laughing matter, चाय वाई लोगे क्या, देखिये, इस तरह से आप कहते हैं न कई बार, चाय वाई लोगे क्या, इस sentence को आप बनाते हैं, would you take tea and all, which means चाय वाई लोगे क्या, इसी तरह से अगला देखिये, भर्तन भर्तन साफ करो, do the dishes and all, next, कपड़े वपड़े धोलो, do the laundry and all, मैं किस्मत विस्मत में यकीन नहीं करता, I don't believe in luck and all, I don't believe in luck and all, अगला sentence देखिये, जरा अपने कमरे से निकल कर बाहर आना, just step out from your room, just step out from your room, तुम जहां मैं वहाँ, I must be where you are, I must be where you are, I must be where you are, किस ख्याल में खोई वे हो, which thought are you lost in, which thought are you lost in, कुछ अपनी तुम कहो, कुछ मेरी सुनो, tell me a bit about you and hear a bit about me, tell me a bit about you and hear a bit about me, which means कुछ अपनी तुम कहो, कुछ मेरी सुनो, मेरी जिन्दिगी में कोई कमी नहीं है, there is no sort coming in my life, there is no sort coming in my life, मुझे क्या लेना देना है सबसे, I have nothing to do with everyone, next, तुम पर विश्वास करके मैंने बहुत बड़ी गलती की, by believing on you, I made a big mistake, by believing on you, I made a big mistake, यहाँ पर देखिये बहुत बड़ी गलती, इसके लिए हमने क्या word यूच करा, big mistake, यानि कि बहुत बड़ी गलती, लेकिन इसी sentence को, अगर आप advanced English में बनाते हैं न, तो आप इस sentence को बना सकते हैं, by believing on you, I made a blunder, by believing on you, I made a blunder, blunder जो एक word है न, इसका मतलब होता है big mistake, यानि कि बहुत बड़ी गलती, next, मैं तुमसे मिलने को बेताब हूँ, I am dying to see you, I am dying to see you, ओके गाईज, आज की इस वीडियो लेक्चर में सिर्फ इतना ही मिलते हैं, अगले वीडियो लेक्चर में, कुछ interesting sentences के साथ मैं, तब तक के लिए good bye,